Hello and welcome my dear soul family, कैसे हैं आप सब? आशे करती हूँ, आप सभी अपनी घरों में खुश होंगे और अपने के साथ सुरक्षित होंगे आज की reading में हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपके person क्या अपनी चुपी तोड़ेंगे अगर इसका answer है yes तो कब तक आएंगे वो आपके पास शुरू करते हैं आज की reading nothing is yet set in stone पहले card यहाँ पे आगया है monology deck है आप में से बहुत सारे लोग मुझे decks के बारे में पूछ रहे था तो मैं आपको यह बता दूँ सभी decks का जो link है मैंने description box में दे दिया है जो जो मैं use करती हूँ आपको सभी की details वहाँ से मिल जाएंगे confidence is your key to success चैनल पर नहीं आए हैं तो like, comment, share करके जल्दी से इस चैनल पर अपना feedback जरूर देदीजेगा this energy is gaining momentum क्या अपनी चुपी तोड़ेंगे emotions are running high sorry guys, वो camera की जो battery है वो dead हो गई थी, तो हम दुबारा से आगे हैं cards वो ही रहेंगे तो देख लिजेए, यहाँ पर emotions are running high work through your fears, the energy is gaining momentum confidence is your key to success nothing is yet set in stone मेरे viewers की personal feelings में बताने की कोशिश करती हूँ आपको भी बहुत जादा महसूस हो रहा है पेचले कुछ समय से कि अब आप दोनों को अलग होने के अलावा कोई रास्ता नहीं है क्योंकि इतना समय बीच चुका है दोनों की बातचीत को बंद हुए और आपको इस रिष्टे का future भी कुछ नहीं नजर आ रहा है वो इसलिए नहीं नजर आ रहा है क्योंकि इतने समय से अगर आपके person को आना होना होता तो वो कब का आ जाते तो आपने भी कहीं न कहीं उमीद जो है छोड़ दी है और बहुत सारे लोग ऐसा सोचके मान के बैट चुके हैं कि it was not meant to be मतलब ये चीज सफल होनी ही नहीं थी हम दोनों को एक होना ही नहीं था हम दोनों एक दूसरे के लिए बने ही नहीं थे तो आपका जो डर है कहीं न कहीं वो जीत गया है nothing is yet set in stone इसका मतलब ये है कि angels ये बताना चाहते हैं कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि काफी time हो गया है और अब हम दोनों का एक होना बिलकुल भी नमुमकिन है तो दिल थाम के बैट जाईए क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है अभी भी बहुत कुछ है जो change होना है और change होना बाकी है यहाँ पे रह गया है कि कुछ भी चीज भी fix नहीं है क्योंकि यहाँ पे energy वारी rating है तो सब कुछ जो है change होता रहेगा समय के साथ confidence is your cue to success अगर आपको कोई चीज जराती है अगर आपको ऐसा लगता है कि इस रिष्टे के लिए आप ही कसूर वार है तो दिल थामके बैट जोई है क्योंकि आपका कसूर यहाँ पे कुछ भी नहीं है आपका कसूर बस सिर्फ और सिर्फ इतना है कि आपनी इस इंसान को अपना दिल दिया आपका कसूर बस इतना है कि आपनी इस इंसान पर भरोसा किया इसलिए आप बहुत ज़दा इमोशनली अभी बहुत ज़दा हाई हो रखे हैं इमोशनली आपको चीज़े जो हैं याद आ रही है आपको अपने परसन के वादे याद आ रहे हैं आपको वो चीज़े बार-बार रुला रही है और आप चुपके से जाके सबकी नजरों से दूर, अपने emotions को हलका महसूस करवाते हुए नजरा रहे हैं, बहुत सारे लोग चुपके चुपके रोते हैं आपके person की यार में, लेकिन यहां पे काड़ाया है कि आपको अपना confidence जो है वो गिरने नहीं देना है, जहां आप अप अपने आपको बहुत ज़्यादा कम महसूस करके, खुद को बहुत ज़्यादा परिशान करें हैं, खुद को रुला रहे हैं, खुद की emotions को बहुत ज़्यादा कमजोर मान रहे हैं, वहीं दूसरे तरफ आपके person का क्या हाल है, वो देखना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज जॉय, क्या हो रहा है आपकी पर्संट के लाइफ में जानने की कुशिश करते हैं, क्या हो रहा है इस वाक्त, क्वेस्ट आ गया है, जॉय आ गया है, इंस्टिंक्ट आ गया है, डिस्पॉंडनेंस आ गया है, Okay, काफी चेंजिस हैं यहाँ पर, पहले के मकाबले काफी चेंजिस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, क्रिएशन यहाँ पर आ गया है, यह पर्संट आपके साथ नई शरुवात चाहते हैं, यह पर्संट अपने पास्ट को भुला देना चाहते हैं, पास्ट आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा खौफना करा है देख लिजे यहाँ पर अंसर आ गया है रिलीज इसका मतलब जानते हैं क्या है जो चीज़े आपको परिशान कर रही है कहीं न कहीं वो चीज़े आपके परसंट को भी बहुत बुरी तरीके से परिशान कर रही है जो सवाल आपके मन में है जो सवाल आपको बहुत ज़दा सता रहे हैं कहीं न कहीं आपके परसंट को भी वो सवाल इस कदर सता रहे हैं कि आपके परसंट मुझे इस समय किसी और से आपके वारे में बातचीत करते हुए नज़रा रहे हैं ऐसा लग रहा है आप दोनों के जो बहुत करीबी है ना उनमें आपके परसंड बहुत ज़दा भी घुल मिल रहे हैं उन लोगों से बात कर रहे हैं और ये डारेक्ली तो नहीं क्योंकि ये चाहते को लेके बहुत ज़दा श्योर है इस बार मुझे लग रहा है इस बात को लेके बहुत ज़दा श्योर है कि आपके पास अपने आपको आने से रोक नहीं पारे हैं लेकिन ये अपनी चुपी तोड़ेंगे या नहीं चानने की कोशिश करते हैं कि चुपी अपनी चुपी कप तक तोड़ेंगे कफिन ओके बहुत ही ज़ादा यहाँ पे आ गया है न्यू बिगनिक्स प्लस एंडिंग यहाँ पे नज़रा एंडिंग बहुत करीब है इस सेपरेशन की एंडिंग डिस्टेंट होराइजिंस देख लीजे किस प्रकार आप दोरों की जो दूरियां है इनको बहुत ज़ादा भारी पड़ रही है इनके मन नहीं आपने इमोशन को लेकि बहुत ज़ादा हैविनिस मुझे दिखाई दे रही है यह पावर्टी ओके पावर्टी का कार्ड यहाँ पे क्यों आया है जानने के कुशिश करते हैं पहले सारे कार्ड पुल कर लेते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रिडिंग का लिंक आ गया है प्लीज जल्दी से जाके देख लिजीगा मैच्योर वुमन यहाँ पे आ गया है यहाँ तो कहानी कुछ और चल रही है उसको देख लिजीगा देखना ज़रूरी है वो रिडिंग टाइमलिस है और आपको देखनी ही पड़ेगी यहाँ पे है चाइल्ड ओके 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 ऐसा क्यों लग रहा है कि इनके घर पे कोई बच्चा है जो हो सकता है इनके रिलेटिवस का हो जो रह रहा हो या फिर हाल ही में इनके फैमली में किसी ने कोई अडॉपशन किया हो एक चीज़ मैं बोल दूँ यह जो परसन है फानेशली बिल्कुल भी अभी सही नहीं चल रहे है नमबर्स आगे हैं 18, 19, 36, 37 और यहाँ पे आगे 6 देखिए बगल-बगल वाले नमबर 18, 19, 36, 37 और यहाँ पे 6 इसका मतलब आप जानते हैं इसका मतलब यह है यह लाइफ में आपको हमेशा साथ में रखना चाहते हैं लाइफ में हमेशा आपको साथ लेके चलना चाहते हैं चाहिए कहीं पे भी जाये जाये ट्रावल करके जाये कोई भी चीज़ यह शुरू करें कोई भी चीज़ खतम करें यह चाहते हैं कि आप हमेशा इनके साथ रहें जिन्दगी के हर पड़ाव में यहाँ पे कफिन का जरूर यहाँ पे काड़ा आ गया है जिसका मतलब यह है कि आपके person ऐसा सोच रहे है कि आपसे मिलना या फिर मर जाना बहतर है यहाँ यह बहुत बड़ी बात कह दी बट यहाँ पे जो दूरिया है इनको बहुत बुरी तरीके से परेशान कर रहे है ऐसा लग रहे है इनकी हालत जो है दिन पर दिन बहुत ज़दा खराब होती जा रही है mentally हो सकता है ये person बिल्कुल भी सही फील ना कर रहे हूं किसी से बात नहीं करते ये बहुत ज़दा कटे कटे और अलग रहते हुए मुझे नज़रा रहे है poverty ऐसा लग रहा है इस इनसान से इनका सब कुछ छिन गया है या फर ये मान लीज़े बहुत कुछ छिन गया है यहां पर mature woman देख लीज़े किस तरीके से मुझे ऐसे क्यों लग रहा है यहां पर इनकी mother शामिल है जिसकी वज़े से ये बहुत ज़दा pressure में महसूस करे और ये दोनों कार्ट साथ में है इसका मतलब हो ये भी हो सकता है कि इनके घर पर कोई female है जो इन पर बहुत ज़दा नज़र रख रही है या पर इन पर बहुत ज़दा दबदबा बना रही है जिस वज़े से ये आने की कोशिश करें लेकिन आने ही पारे लेकिन यकीन मानिए आप के जुदाई ने ना इनको बहुत ज़दा दरेदर कर दिया ऐसा लग रहा है पौवर्टी आ गई फारेंशल भी हो सकता है ये बहुत ज़दा थोड़ा वीक हो इस समय यहाँ पर चाइल्ड यहाँ पर आ रहा है यहाँ पर कोई ऐसा हो इनका करीबी जो इनके पास नहीं हो लेकिन उस चीज़ को यह याद कर रहे है उनकी एंजल्स को यह याद कर रहे है और कहीं न कहीं यह आपको उनसे मांग रहे हैं यह बहुत बड़ी बात कहा दी हमने यह आपको भी उन से मांगते हुए नजर आ रहे हैं और यह जानना चाहते हैं कि किस वक्त मुझे अपने पर्सन के पाँ जाना चाहिए क्योंकि दिल में बहुत कुछ है लेकिन एक तरीके से दिमाग पर ताला पड़ा हुआ है कि बोले तो कैसे बोले लेकिन अपना प्यार करना चाहते हैं यह अपनी चुकपी जो है तोड़ना चाहते हैं अपनी चुकपी जो है यह तोड़ना चाहते हैं प्याला मेसेज़े से इन्हे परफ से हम देख लेते हैं यहाँ पर पहला काड़ आ गया है पहला message आ गया है किसी और की मत होना बहुत ज़गा possessive है यह आज भी आपको लेके ride me baby यह आपके साथ physically बहुत ज़दा attraction नसूस कर रहे हैं be mine only, किसी भी तरीके से आपको इनका ही रहना है मतलब यह आपको किसी और के साथ देखने का सोच भी नहीं सकती साथ निभाएंगे और आपसे कभी भी दूर नहीं जाएंगे क्योंकि एक बार इनोंने जाके देख लिया जो तकलीफ है सिर्फ वही सहरे हैं और इनको बहुत साथ दर्द मैसूस हो रहा है लडाई, देख लीजिए जो आपके साथ निकी लडाईया होती थी जो पहले इनको बहुत ज़दा सजा की तरह लगती थी लेकिन आज उन चीजों को मिस्स करके ये बहुत ज़दा पच्टा रहे हैं बहुत दिल में इनके दुख है अकेला मत छोड़ो ये कह रहे हैं मुझे अकेला मत छोड़ो मैसिज का वेट रहेगा जिस तरही के से आप इनका मैसिज का वेट कर रहे हैं उसी प्रकार जब आप इनको मैसिज भेजा करते थे और ये आपके मैसिजज को इगनूर करते थे वो चीज वो पल याद करके ये कह रहे हैं, आज भी मुझे तुमारे message का वेट रहता है जल्दी से like करतीजे अगर आपको reading पसंद आ रहे हैं, इसी प्रकार की और reading चाहिए तो comment section में लिख दीजिए link जो है description box में दे दिया गया है new reading का उसको भी देख लेजएगा link you all over, बहुत नौटीस अपने देख रहे हैं वेटनस डे, बुद्वार के दिन कुछ तो खास है, comment section में बताईगा जरूर, देख लीजिए social media पर ये आपको stock कर रहे हैं, अगर आपको किसी के साथ देखते हैं, तो इनको बहुत साथ तकलीफ होती है, October, October हो सकता है बहुत खास हो आपके लिए, छुपाया, देखिए ये किस तरी किसे कह रहे हैं, इन्होंने आपसे बहुत कुछ छुपाया, उसका अफसोस इनको है तुमसा कोई नहीं, आज भी, ये किसी को भी आपकी तुलना के आसपास भी नहीं रख सकता है क्योंकि आपकी जगा कोई नहीं ले सकता ओवर, देख लीजे, जब ये चीज ओवर हो गई जब हम दोने का रिष्टा ओवर हुआ, तो मुझे बहुत तकलीफ हुई है, कहारे, lost ये आपके बिना बिल्कुल खोचुके हैं और इनको ये समझ नहीं आरा कि इनको कहां जाना चाहिए क्या करना चाहिए, आपके बिना बिल्कुल गुम शुड़ा हो, गुम हो चुके हैं भूलना, तुम्हें बोलाना मुश्किल है, तुम्हें बोलाना असान नहीं यहाँ पे एक और काड़ा गया है, soulmate आप इनके soulmate है, चाहिए कुछ भी करेजे, कितनी बी distance आ जाया कितना भी separation हो जाया, कितना भी no contact हो जाया हमेशा आप इनके soulmate थे, हैं और हमेशा के लिए रहेंगे, they love you a lot आशा करती हूँ, reading पसंद आई होगी, जल्दी से इसका feedback देके जायेगा मिलेंगे नेक्स वेडियो में, God bless you, love you all